Today I solve class 7th mathematics chapter 5 lines and angle का Exercise 5.2 को सॉल्व करेंगे। पीछे वाले वीडियो में 5.1 को हमने सॉल्व किया था और इस वीडियो में 5.2 को सॉल्व करेंगे। लेकिन हमने जब 5.1 को पढ़ाया था तो उसका इंट्रोडक्शन भी बताया था कि उसमें क्या-क्या थ्योरी कंसेप्ट यूज होंगे। ठीक उसी तरह 5.2 को भी पढ़ने से पहले हम लोग ये सीखेंगे कि इसमें थ्योरी क्या है, कंसेप्ट क्या है। यदि आप थ्योरी कंसेप्ट को सही से समझ जाओगे तो फिर आपको एक्सरसाइज के क्वेश्चन करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है, तो उसके लिए हम चलते हैं। सबसे पहले आपको कुछ कंसेप्ट पढ़ाएंगे, ठीक है, जो कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए। ठीक है, आइए सबसे पहले इसमें, आ, 5.2 में आता है कि पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन किसको कहते हैं। आखिर नंबर 1 डालो, अपने पेज में भी डालो, कॉपी में। पॉइंट ऑफ, इस वीडियो में हम 5.2 को भी सॉल्व करेंगे, ठीक है ना, ध्यान रहे। पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, ये जो हम चीज़ बता रहे हैं, यदि आप इसे समझ जाते हो तो फिर आपको एक्सरसाइज करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है, चलो तो देखो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन जो होता है ना, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शन से ही पता लग रहा है कि दो आपको लाइन होना चाहिए, कम से कम दो लाइन होना चाहिए, तभी तो एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेगी। तो हम क्या करते हैं, इसका डिफिनेशन में लिखते हैं कि टू लाइन, एक लाइन का ए या बी ले लो चाहे एल एम ले लो, intersect if they have a point in common, मतलब जो कॉमन पॉइंट होंगे, तो दिस कॉमन पॉइंट, जो कॉमन पॉइंट होगा उसी को हम लोग पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन बोलेंगे। ऐसे कहने से आपको बातें समझ में नहीं आ रहा होगा, पहले हम इसको एक बार लिख देते हैं कि two lines, two lines L and M, हमने एल एम ले लिया, कोई ए बी भी लेता है तो उससे कोई कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। L and M intersect, intersect if they, if they have a point, if they have a point in common, in common, this common, this common point, इसमें जो कॉमन पॉइंट होगा उसका नाम आप फिगर के अकॉर्डिंग देंगे, ठीक है ना। पहले हम क्या करते हैं, आपको फिगर ही दिखा देते हैं। ये देखो, हमने एक ये लाइन लिया, इसका नाम दे दो, और एक ये लाइन, इसका नाम दो एल और इसका नाम दे दो एम, ठीक है। क्या बोले, दो point and two lines, point नहीं lines, two lines L and M, एक एल लाइन और एक एम लाइन। क्या किया, एक दूसरे को इंटरसेक्ट किया। जो इंटरसेक्ट किया यहाँ पर किया है, इसका आप जो नाम देना चाहते हो वो दे सकते हो, हम यहाँ पर ओ नाम दे देते हैं, ठीक है। तो कॉमन पॉइंट, दोनों के लिए कॉमन पॉइंट क्या मिला, ओ। तो यहाँ लिखेंगे common point O is their point of, point of intersection, point of intersection is called point of intersection. Okay, तो अब आप लोग को ये बातें जरूर समझ में आ गया होगा कि पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन क्या होते हैं। दो लाइन होते हैं और जो यहाँ पर कॉमन पॉइंट होगा उसी को पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन बोलते हैं, ठीक है। ये क्या है, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, ठीक है। उसके बाद आता है ट्रांसवर्सल। ये ट्रांसवर्सल भी ना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सेकंड टॉपिक ट्रांसवर्सल, ट्रांसवर्सल। अब ट्रांसवर्सल क्या करता है, देखो ट्रांसवर्सल में क्या होता है, इसमें दो लाइन होता है और एक तीसरा लाइन क्या करता है, कट कर देता है, उसी को हम लोग ट्रांसवर्सल बोलते हैं। तो इसको हम लोग डेफिनेशन में लिखेंगे कि a line that intersect two or more lines at distance point, at distance point is called transversal. तो डेफिनेशन लिख देते हैं, ऐसा डेफिनेशन याद करने से कोई आप लोग को प्रॉफिट होने वाला है नहीं, बट हम लिखवाना चाहते हैं इसलिए कभी आपको काम दे सकता है, ठीक है। A line that intersect, intersects two or more lines, two or more lines at distinct, distinct point, distinct point is called, is called a transversal, transversal, ठीक है। तो ये देखो क्या होता है ना ट्रांसवर्सल, कि इसमें आपको पहले तो दो लाइन रहेगा, ठीक है, इसका नाम दे सकते हो, ये एल है और ये एम है, ठीक है। और इस लाइन को क्या करेगा, ये देखो इंटरसेक्ट करेगा, ठीक है। तो जो इंटरसेक्ट किया इसका नाम दे दो पी या कुछ भी क्यू। तो ये जो दो लाइन या दो लाइन से ज़्यादा भी रहेगा, और इस लाइन को जब हम एक यहाँ से ड्रॉ करेंगे तो यहाँ पर जो इंटरसेक्ट यहाँ कर रहा है और एक यहाँ भी कर रहा है, इसी को हम लोग ट्रांसवर्सल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ट्रांसवर्सल बोलते हैं, ठीक है। याद रहेगा, कभी नहीं भूलोगे। चलो उसके बाद देखो, अब आ जाओ Angles के बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं हम लोग, ठीक है। यहाँ पर आ जाओ। अब Angles के अकॉर्डिंग बहुत सारा उससे ट्रांसवर्सल बनते हैं, ठीक है। थर्ड पॉइंट डालो, एंगल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे important, angle made by a transversal, transversal, angles made by a transversal. अब ये देखो, अब ये क्या है, सबसे पहले यहाँ पर हम दो लाइन खींचेंगे, ठीक है। ये दो लाइन ट्रांसवर्सल का बात किया है, हम इसको ट्रांसवर्सल कर दिए, इसका नाम दे देंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये छोटी चीज़ हम नहीं बताने जा रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, इतना इंपॉर्टेंट कि आप सोच भी नहीं सकते हो कितना इसका यूजेज है। अभी पूरे लाइफ टाइम आपको यूजेज है। यहाँ पर आप बहुत चीज़ सीखेंगे, इंटर इंटीरियर एंगल किसको बोलते हैं, एक्सटीरियर एंगल किसको कहते हैं, करस्पॉन्डिंग एंगल किसको बोलते हैं, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल किसको बोलते हैं, pair of alternate exterior angle किसको बोलते हैं। तो बहुत सारे एंगल हैं जो कि आपको यहीं पर सीखना है, ठीक है। तो आइए इस वीडियो में आप लोग को सारे नॉलेज देने वाले हैं, ठीक है। सबसे पहले देखिए, आप ये सीखिए, इस एंगल का जो नाम है वो क्या है, एंगल वन, ठीक है। इस एंगल का नाम क्या है, एंगल टू। इस एंगल का नाम क्या है, एंगल थ्री। इस एंगल का नाम क्या हो गया, एंगल फोर। और ये एंगल जो आएगा ये होगा फाइव, और ये जो होगा ये होगा सिक्स, और ये हो जाएगा ये वाले सेवन, और ये हो जाएगा एट, ठीक है। ऐसे चलता है one two three four five six seven eight, ऐसे तो करना आएगा सबको। अब ये जो हमने एंगल दिया ना, यहाँ पर एट एंगल हमने नाम दिया। अब एट एंगल का नाम है, कैसे क्या एंगल बनता है अब ये समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, फिर से एक बार बोल रहा हूँ, ठीक है। सबसे पहले आपसे कोई बोलेगा कि इस एंगल में से बताइए कि इंटीरियर एंगल कौन कौन है, इंटीरियर एंगल, कि इंटीरियर एंगल कौन कौन होगा। तो देखो इंटीरियर एंगल कौन कौन होगा, एंगल थ्री होगा, एंगल फोर होगा, फाइव होगा, सिक्स होगा। इंटीरियर का मतलब होता है अंदर। तो देखो ये दो जो लाइन है उनके अंदर में जो रहता है उसको बोलते हैं इंटीरियर एंगल। तो कौन कौन है, थ्री फोर फाइव सिक्स लिख देंगे, angle three, angle four, angle five और एंगल सिक्स, उसी को बोलते हैं इंटीरियर एंगल। अब आपसे कोई बोल दे कि एक्सटीरियर एंगल किसको बोलते हैं, एक्सटीरियर एंगल। देखो एक्सटीरियर एंगल उसे बोलेंगे बाहर वाला, एक्सटीरियर से ही लग रहा है कि बाहर, तो बाहर में वन है, टू है, सेवन है और एट है। लिखेंगे angle one, angle two, angle seven और एंगल एट। ये क्या है, एक्सटीरियर एंगल है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं तो क्रॉसपॉन्डिंग आता है कि इसमें पेयर ऑफ, पेयर मतलब जुड़वा, ठीक है, pair of corresponding, corresponding angle. अब क्रॉसपॉन्डिंग एंगल कौन कौन सा होता है, देखो ये जो एंगल वन है ना, एंगल फाइव, एंगल वन और एंगल फाइव मतलब एक को छोड़ करके ये क्या है, क्रॉसपॉन्डिंग है, एक तरफ है और एक छोड़ करके क्रॉसपॉन्डिंग बोलते हैं। ये टू है ना और सिक्स, ये क्या है, क्रॉसपॉन्डिंग है। एंगल थ्री है ना, एंगल सेवन, फाइव को छोड़ करके एक क्रॉसपॉन्डिंग है। फोर है ना, सिक्स को छोड़ करके एट क्रॉसपॉन्डिंग है। मतलब एक तरफ ही होना चाहिए, अब ये नहीं कि इस साइड से इस साइड आ जाएंगे। अब ये लाइन जो कट किया है ना इसी साइड क्रॉसपॉन्डिंग होता है, लेकिन एक को छोड़ करके, एक के बाद पाँच, यानी एंगल वन और एंगल फाइव और एंगल थ्री और angle seven, angle three and angle seven. इस साइड में आएंगे तो एंगल टू एंगल सिक्स के साथ, एंगल टू और एंगल सिक्स, एंगल फोर और angle eight, angle four and angle eight. ठीक है, समझ में आ गया। अब अल्टरनेट इंटीरियर एंगल देखो कि अल्टरनेट इंटीरियर एंगल किसको बोलते हैं। ठीक है, पेयर रखो क्योंकि जुड़वा होता है सारा चीज। Pair of alternate, alternate interior angle. तो देखो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल जो होता है वो कौन कौन होता है, एंगल थ्री और एंगल सिक्स। मतलब अल्टरनेट मतलब एगो इस साइड और एक इस साइड। थ्री और सिक्स क्या है, अल्टरनेट है। फाइव और फोर क्या है, अल्टरनेट है। क्या है, अल्टरनेट। और यहाँ इंटीरियर लगा है तो मतलब सिर्फ अंदर वाला ही देखना है। तो एंगल थ्री angle 3 and angle 6, angle 4 and angle 5। ये क्या है? अल्टरनेट इंटीरियर। अब इसमें अल्टरनेट एक्सटीरियर भी होता है, यानी बाहर बाहर वाला। लिखेंगे pair of alternate exterior angle, वो क्या होगा? एक्सटीरियर एंगल क्या होगा? 1 और क्या होगा? एक्सटीरियर बाहर होना चाहिए, 1 और 8 हो जाएगा और 2 और 7 हो जाएगा। Angle 1 and angle 8, angle 2 and angle 7। ठीक है, याद रहेगा, कभी नहीं भूलोगे। अब चलो, अब क्या होता है कि interior angle on the same side of transversal, same side of transversal, interior हो क्या हो, इंटीरियर और सेम साइड होता है, 3 और 5 होता है और 4 और 6 होता है। ये तो बहुत कम यूज होता है, उसको आप छोड़ दो। ठीक है, तो ये था आप लोग को 5.2 में यूज होने वाला कंसेप्ट। अब इतना आप लोग कंप्लीट कर लिए हो तो आपको कोई 5.2 में दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं अपना 5.2 का फर्स्ट क्वेश्चन। ये देखो क्वेश्चन 1 का हमने फिगर भी बना लिया और क्वेश्चन को भी लिख लिया। तो फिगर यहाँ है, क्वेश्चन यहाँ है। फर्स्ट क्वेश्चन है, if A parallel B then angle 1 equal to angle 5। ये कौन सा प्रॉपर्टी है? देखो सबसे पहले हम ये चेक करेंगे, एंगल 1 और एंगल 5 को इक्वल बोला जा रहा है। ये एंगल 1 है और ये एंगल 5 है, तो एंगल 1 और एंगल 5 ये क्या हो रहा है? देखो तो ये है हमारा करस्पॉन्डिंग एंगल। पता है ना कि एक एंगल को छोड़ करके दूसरा तीसरा एंगल आ जाए, एक एंगल की बात हुई, दूसरा एंगल छोड़ करके तीसरा एंगल की जब बात होती है उसी को बोलते हैं करस्पॉन्डिंग एंगल। तो एंगल 1 और एंगल 5 क्या है? करस्पॉन्डिंग एंगल है। क्या है? करस्पॉन्डिंग एंगल। तो लिखेंगे ये जो हमारा एंगल है ये है करस्पॉन्डिंग, करस्पॉन्डिंग एंगल। ठीक है, ये क्या है? करस्पॉन्डिंग Angles है। अब करस्पॉन्डिंग Angles है तो ठीक है, करस्पॉन्डिंग एंगल का रूल क्या कहता है? करस्पॉन्डिंग एंगल जो होता है आपको अभी हमने पढ़ाया, देखो कि करस्पॉन्डिंग एंगल जो होता है ना वो क्या होता है, एक दूसरे में इक्वल होता है, होता है, सबको पता है। तो यहाँ पर इसका स्टेटमेंट भी देना है कि आखिर बताओ करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल क्यों, वाई। तो लिखेंगे if, if two parallel line, इसमें सब आपको गिवन है, आपको कुछ अलग से नहीं करना है। If two parallel line are cut by a transversal, transversal each pair of each pair of corresponding each pair of corresponding angle are corresponding angle are equal in measures. क्या होते हैं? इक्वल होते हैं। बस आपको ये स्टेटमेंट देना है। अब यहाँ है कि if angle 4 equal to angle 6 then A parallel B. अब देखो तो एंगल 4 और 6 कब इक्वल होंगे? एंगल 4 है और एंगल 6 है, अल्टरनेट मतलब देखो अंदर तो है तो और अल्टरनेट है, मतलब इधर से इधर आ रहा है, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है। तो क्या बोलेंगे, ये जो हमारा गिवन है ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है, alternate interior angle. Okay, alternate interior angle कब होता है, इसका स्टेटमेंट क्या देंगे, when a transversal cut of two lines such that pair of alternate interior angle are equal. ठीक है, आ, लिख लेंगे, when a transversal, transversal cut two lines such that pair of, pair of alternate interior, alternate interior angles are equal, the lines have, the lines have to be parallel. Okay, next है, मेन आपको स्टेटमेंट से मतलब नहीं है, आपको ये चीज़ आना चाहिए। ठीक है, थर्ड है कि if angle 4 plus angle 5 equal to 180 degree then A parallel B. अब यहाँ देखो, आ, ये जो हुआ है एंगल 4 और 5 को ऐड करके 180 हुआ। कैसे? एंगल 4 और एंगल 5, ये देखो एंगल 4 और एंगल 5 को ऐड करके क्या हो गया 180। यानी ये किस क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं को इंटीरियर एंगल, मतलब अंदर तो है लेकिन इसको को इंटीरियर एंगल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? को इंटीरियर, मतलब को इंटीरियर एंगल का जो सम होता है 180 होता है, जो कि आपको यहाँ हम कंडीशन नहीं पढ़ा है, ऐसे आपको कभी ज़रूरत भी नहीं पड़ती, लेकिन क्वेश्चन में दिया है तो कोई बात नहीं, इसको हम यहाँ पर बता देते हैं कि जो एंगल 4 है और एंगल 5 है ये है 180, और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, को इंटीरियर एंगल, क्या बोलते हैं, को इंटीरियर एंगल, ठीक है। तो ये कोई बड़ी चीज़ नहीं है, इसका स्टेटमेंट हम देखो दे देंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। इसका स्टेटमेंट ये होगा कि when a transversal cut two line such a pair of interior angle on the same side of the transversal the supplementary. मतलब कहता है कि दो लाइन क्या कर रहा है, ट्रांसवर्सल कर रहा है, कट कर रहा है, ओके। और इसमें पेयर ऑफ इंटीरियर एंगल क्या होता है, जब सेम साइड होता है, सेम साइड होता है और ट्रांसवर्सल कर रहा होगा उस टाइम में क्या होता है, ये दोनों का सम सप्लीमेंट्री, सप्लीमेंट्री मतलब 180 हो जाता है, ओके। तो बस आपको यही बात यहाँ भी राइट कर देना है। When a transversal, when a, uh, transversal cut two lines, cut two lines such that pair of, pair of interior angle on the same side, uh, same side of transversal, transversal are supplementary, supplementary, the lines have to be parallel. Okay, I hope कि आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। ये बस समझने के लिए है, ज़्यादा इसमें घबराने की जरूरत नहीं है। बस आपको ये चीज़ आना चाहिए कि कौन कब ट्रांसवर्सल हो रहा है, कैसे उसका नाम क्या होता है। तो मतलब इस क्वेश्चन को करने से भी ज़्यादा जो हमने आपको एंगल मेड बाय ए ट्रांसवर्सल पढ़ा है ना, ये चीज़ ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कंप्लीट है तो आप ये कभी भी बना सकते हो, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसका सेकंड क्या है, क्वेश्चन नंबर 2 है, in the adjoining figure identity. मतलब इसको भी पहचानना है आपको। अब यहाँ है कि the pair of corresponding angle. अब इसमें करस्पॉन्डिंग एंगल कौन कौन होंगे, पेयर ऑफ करस्पॉन्डिंग एंगल, चलो बताओ कौन कौन होगा। एंगल 1 और एंगल 5, एंगल 2, एंगल 6, एंगल 4, एंगल 8, एंगल 3, एंगल 7 लिख देंगे। एंगल 1, एंगल 5 और क्या होंगे, एंगल 2, और अच्छा यहाँ पर अलग अलग लिखेंगे क्योंकि एंगल वन एंगल फाइव एक साथ, एंगल टू एंगल सिक्स एक साथ, और एंगल फोर एंगल एट एक साथ, और एंगल थ्री और एंगल सेवन करस्पॉन्डिंग एंगल है जो कि आपको अभी हमने पढ़ाया। The pair of alternate interior angle, alternate interior कौन कौन है? अल्टरनेट इंटीरियर अंदर वाला थ्री और क्या है एट, नहीं थ्री और फाइव, टू और एट, ठीक है, थ्री फाइव और, और क्या है टू एट हो गया। The pair of the pair of interior angle on the same side of the transversal, एक ही ओर, तो देखो तो थ्री और एट, टू और फाइव, थ्री और एट और टू और five. The vertically opposites angle, vertically opposites क्या होता है? उल्टा, ठीक है, तो यहाँ से क्या होगा एंगल वन और एंगल थ्री वर्टिकली अपोजिट है, फोर और टू या टू और फोर को लिखो, angle one angle three angle two angle four, और क्या होगा फाइव सेवन, फाइव और सेवन, एंगल सिक्स और एट, ये देखो वर्टिकली अपोजिट एंगल है, ठीक है। आई होप कि आप लोग को ये क्वेश्चन समझ में आ रहा होगा, कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा, क्योंकि बहुत इजी है, सही से देखोगे तो कोई कठिन थोड़ी है, बहुत इजी है। ओके, आई होप कि आप लोग को ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा, ठीक है। चलो मिलते हैं अब हम नेक्स्ट क्लास में पार्ट टू में क्वेश्चन नंबर थ्री के साथ। और यदि आप लोगों को सेवेंथ की मैथ होल कोर्स पढ़ना है, Full Course पढ़ना है, तो आप हमारे ऐप के थ्रू लाइव क्लास भी कर सकते हो। ऐप का नेम है, आपका ऐप आया है C A R B, Carb Academy, Carb Academy. तो Carb Academy ऐप को जाकर के आप प्ले स्टोर से भी Download कर सकते हो या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी है, वहाँ से भी Download कर सकते हो। देखो लाइव क्लास करने के लिए मात्र फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ लगती है। पूरे इस फोर नाइन्टी नाइन में आप जब तक एट क्लास में नहीं चले जाओगे, यानी ट्वेल्व मंथ तक आपके पास वैलिडिटी रहेगा। तो जिनको ज्वाइन करना है जल्द से जल्द जा कर के Carb Academy ऐप Download करके और वहाँ पर रजिस्टर करें। रजिस्टर करके अपना Divya batch class seventh English medium, Divya batch class seventh English medium join करें और बहुत अच्छे से आपका तैयारी होने की हंड्रेड परसेंट हम गारंटी लेते हैं। कोई आपको मैथ में वीकनेस होगा या जो भी होगा, स्ट्रॉन्ग करने की फुल गारंटी हंड्रेड परसेंट। तो जल्द से जल्द जा कर के ज्वाइन करें Carb Academy ऐप और लाइव क्लास अपना स्टार्ट करें। उसमें डाउट क्लास चलेगा, नोट्स मिलेगा, बहुत सारे फ्यूचर है जो कि आपको मिलने वाला है यदि आपका मैथ वीक हो तो, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। पार्ट टू वीडियो जल्दी आने वाला है। ओके, मिलते हैं next video. Thank you so much.